Good morning everyone, welcome to Gradeup JEE channel. मैं मृत्युंजय कुमार, आपका केमिस्ट्री फैकल्टी, आज आपके साथ p block group 13 to group 18 के इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट पे न्यू क्वेश्चंस के साथ आपकी प्रैक्टिस कराने जा रहा हूँ, जो कि मेंस और एडवांस दोनों में आपकी बहुत मदद करेगा। तो आज का इस session मैं स्टार्ट करूँ इससे पहले थोड़ा सा आपसे इंटरेक्शन करते हैं, डेली की तरह गुड मॉर्निंग एक्सचेंज करते हैं, हाल समाचार जानते हैं, फिर ये अपना आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सो, कैसे हैं बच्चों आप लोग? Awas Agarwal, Mukesh Agarwal, good morning, hi, good morning. तो आज बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस हैं और कुछ नए भी बनाए हैं, कुछ पुराने भी हैं, बट ज़्यादातर क्वेश्चन नए आपको न्यू फ्रेम्ड ही मिलेंगे। तो जल्दी से सब लोग आ जाइए। p block लोगों को बहुत इस चैप्टर में प्रॉब्लम भी रहता है, बट बड़े मज़ेदार तरीके से इसको देखेंगे। और हाँ, ऐसे क्वेश्चंस को थोड़ा कम ही करेंगे जो अक्सर हम लोग किया करते हैं, तो बहुत ही स्पेशल क्वेश्चन करेंगे जहाँ पे लोगों से गलतियाँ होती हैं। Vicky Kumar, Ashraf rock, good morning, good morning. कैसे हैं बच्चे लोग? Vivek Ranjan Sau, good morning. Aman Gupta, good morning, good morning. So जल्दी से सभी लोग session को लाइक कर दीजिए और इसे शेयर भी कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ जो भी इस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और आपका दिल करे तो। Okay, Nitish, Navneet, Nagraj Bhatt, good morning. Uttam Sharma, good morning. कैसे हैं बच्चे लोग? अच्छा, p block कितने लोगों का एकदम मस्त तरीके से पढ़ा हुआ है और कितने लोग ऐसे हैं जो घबराते हैं? तो p block पढ़ने की थोड़ी स्ट्रेटजी पे भी बात करेंगे, आजकल किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं ये भी बात करेंगे, और इसके कुछ अच्छे जो न्यू फ्रेम्ड क्वेश्चन है उसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। ओके, अमूल्य रतन सिंह, कार्तिक कर्णवाल, नवनीत, भानु प्रताप सिंह राजवत, बड़ा लंबा नाम है भानु प्रताप, अमूल्य, गुड मॉर्निंग। चले, सुप्रभा सर, घबराहट होती है। अमन, मैं बताऊंगा p block में है प्रॉब्लमेटिक टॉपिक, कई लोगों को इसमें प्रॉब्लम आती है, बट इसलिए नहीं आती कि टॉपिक हार्ड है, ये इसलिए आता है कि पहले आपने इतना ध्यान नहीं दिया है, जितना इंटीग्रेशन और जितना आपने मैकेनिक्स में ध्यान दिया उतना कभी इनऑर्गेनिक पे ध्यान नहीं दिया है, और उसमें भी p block, इसीलिए प्रॉब्लम होती है। ठीक है, अगर आप पढ़ेंगे बहुत आसान हो जाएगा। Mantu Mahato, good morning sir, मस्त टॉपिक है। यस भानु, ये हुई ना बात, जहाँ पे लोग बोल रहे हैं कि मुझे प्रॉब्लम है, वहाँ भानु कह रहे हैं मस्त टॉपिक है, एटीट्यूड मैटर्स। हाँ, अमन गोयल, inorganic chemistry पढ़ने का सही तरीका क्या है? कार्तिक, बड़ा सवाल है, कुछ देर के बाद हम डिस्कस करते हैं। ओके, सो दो मिनट हो चुका है, एक से दो मिनट में मैं लेक्चर स्टार्ट कर दूंगा। सर मेरा भी वीक है। आवास अग्रवाल, जो ना समझ में आए वो हार्ड और जो समझ में आ जाए ईजी, यही जिंदगी का फंडा है। ओके, चाहे वो कोई भी चीज़ हो दुनिया में, अगर आपको आती है तो आपके लिए आसान है और नहीं आती है तो मुश्किल है, भले वो रॉकेट साइंस क्यों ना हो। ठीक है, Pranav Jadhav, good morning, good morning, शुक्रिया फॉर your emoji.
चलिए आगे बढ़ा जाए तो बच्चों जल्दी से session को लाइक कर दीजिए एवरीवन, और अगर दिल करे और पॉसिबल हो तो प्लीज इसे अपने सोशल मीडिया पे शेयर कर दीजिए, एटलीस्ट अपने जैसे ब-, दोस्तों के साथ, ताकि मेरा भी मोटिवेशन बढ़ा रहे और मैं भी आपके लिए मस्त मेहनत करूँ। ओके, तो बच्चों like this session and share session. Okay, start किया जाए। आ, तीन मिनट हो चुके हैं बच्चों, टाइम आ चुका है कि मैं आपके साथ अब आज का session स्टार्ट करूं, क्योंकि फोर मिनट से ज़्यादा टाइम इनिशियल, अ, वेस्ट करना अच्छी बात नहीं है। स्टार्ट किया जाए। मिथुन कुमार, बहुत सारे इमोजी आपने भेजे हैं, शुक्रिया सर, कर दिया लाइक। नहीं नहीं अमन गोयल, ऐसा मत कीजिए। तो स्टार्ट किया जाए बच्चों लोग, एक बार जल्दी से बताइए सब लोग रेडी हैं? पेपर पेन के साथ रेडी हैं? क्योंकि आज आपको पेपर पेन की जरूरत पड़ेगी। कुछ न्यूमेरिकल्स मैंने फ्रेम किए हैं और आगे और भी अच्छे क्वेश्चन फ्रेम करेंगे अगर आज के क्वेश्चन आपको पसंद आए तो। Yatish Kag, good morning, good morning. Start किया जाए। गुड, एक बार जल्दी से बताइए how is the जोश, या रेडी है? जल्दी से एवरीवन, क्योंकि फोर्थ मिनट होने से पहले मैं लेक्चर स्टार्ट कर लूंगा, ठीक है। और आज का session थोड़ा लंबा भी होगा। RDS Manish, good morning, good morning. और बीच बीच में इनऑर्गेनिक के फंडे के बारे में भी बात करेंगे, ठीक है। रेडी, अभिनव ने कहा रेडी, संकल्प ने कहा गुड मॉर्निंग, प्रज्योत माने ने कहा गुड मॉर्निंग। ये सब हमारे पुराने स्टूडेंट हैं। ओवर पावर, अच्छा ओपी मैं इधर भी सुना, बहुत है सर। चलिए जोश बहुत है। मैं आज का क्वेश्चन आपके सामने प्रेजेंट करता हूं, आराम से बनाइए। Find the value of x minus two minus z, where x is maximum number of atom present in one plane of B2S6, y is the number of atom above the plane of both boron and z is the number of atom below the plane containing both boron. ठीक है, below the plane containing both boron. Question समझ में आया? मैंने ये न्यूमेरिकल फ्रेम किया है कि बी टू एस सिक्स में x minus two minus z की वैल्यू बताइए। X वो है अंजलि, आ, जिनका नाम है एंडरसन, आ, x वो है बी टू एस सिक्स में मैक्सिमम। यस यस प्रणव, आप ये बताइएगा कि x जो है बी टू एस सिक्स में मैक्सिमम नंबर ऑफ एटम कितने होंगे? तो भानु का आंसर आ गया तीन, x minus two by minus z equal to, इनका आया तीन, अमन का आया टू। लेट्स सी, भानु मैं बताता हूं, जस्ट आप इसको बनाते जाइए। क्वेश्चन समझ में आया? देखो एक क्वेश्चन मैंने खुद फ्रेम किया है, तो हो सकता है लैंग्वेज में थोड़ा इश्यू हो, because I am teaching science, I am here to teach science not, uh, literature. Okay, अच्छी होती तो बात अलग होती, लैंग्वेज में गलतियां हो सकती है, ठीक है। देखते हैं आंसर क्या होगा। माधवी ने कहा थ्री, थ्री, तेजा ने कहा जीरो, वन, जीरो वन टू थ्री, सारे आंसर आ चुके हैं। अच्छा क्वेश्चन है ना, और इस अंदाजे बयां में ये क्वेश्चन आपने पहली बार देखा होगा। ओके, सो मैं और भी कोशिश करूंगा, मॉर्निंग में उठकर थोड़ा क्वेश्चन फ्रेम करना मुश्किल होता है, नींद मुझे भी अच्छी लगती है, बट फिर भी ओके, सो थ्री मैं बताता हूँ।
अच्छा, बी टू एस सिक्स में एक्स की वैल्यू क्या होगी, जो maximum number of atom in one plane कितना हो सकता है, और वाई क्या होगा, जेड क्या होगा। जिस प्लेन में बोरोन होगा उससे परपेंडिकुलर एबव द प्लेन जो होगा वाई और बिलो द प्लेन होगा जेड। तो फोर भी आंसर आ गया, जीरो <coughs> सिक्स भी आंसर आ गया, zero one two three four six सारे आंसर आ गए। चलिए मैं, मैं बनाऊं, मैं बनाऊं और फिर बताना कि किसको प्लस फोर मिला और किसको माइनस वन मिला, ठीक है, मैं बताता हूं, ठीक है बच्चा लोग, लेट्स सी। ये है बी टू एस सिक्स का स्ट्रक्चर, आपको पता है ये टर्मिनल स्ट्रक्चर है, ये टर्मिनल हाइड्रोजन है, ये टर्मिनल हाइड्रोजन, ये टर्मिनल हाइड्रोजन, ये ब्रिज हाइड्रोजन है। तो two boron and four terminal hydrogen are in same plane, are in same plane, okay. तो एक्स की वैल्यू हो गई सिक्स, और जिस प्लेन में बोरोन है उसके ऊपर हाइड्रोजन एक है, तो वाई की वैल्यू वन और जेड की वैल्यू भी वन, तो x minus two y minus z equal to हो जाएगा six minus two minus one equal to three. कितने बच्चों का आंसर सही आया जरा बताइए। तो ये क्वेश्चन बस मैंने पूछने का तरीका बदल दिया, ठीक है। घाघ गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग बच्चे लोग। और पीपीटी की चिंता मत कीजिएगा, पीपीटी मैं आपको टेलीग्राम लिंक केमट्रॉन पे भेज दूंगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे मस्त बनाते चलिए, ये पूरा पीपीटी मेरे, अ, राइटिंग लैंग्वेज, राइटिंग के साथ आपको मिल जाएगी। नमस्ते sir, sorry for late. Yes, अच्छे काम में कभी लेट नहीं होता, आराम से बनाते रहिए, ठीक है। माधवी, कितने को प्लस फोर मिला और कितने को माइनस वन मिला? सो बी टू एस सिक्स के एक प्लेन में मैक्सिमम छह एटम होंगे और एक प्लेन के ऊपर एक एटम है और नीचे। कैसा लगा बताइए। तो ये क्वेश्चन मैंने आपके सामने फ्रेम किया था और इस अंदाजे बयां में IT advance अक्सर क्वेश्चन पूछता है। अगर आप इस तरह के क्वेश्चन बना रहे हो तो ये फंडामेंटल लॉजिक क्लियर है, तो आपको मेंस में भी कभी प्रॉब्लम नहीं होगा। ओके, जिनको भी प्लस फोर मिला है बहुत बहुत मुबारक, और जिनको माइनस मिला है सीखने का मौका, तो हर एक एंगल में आपका फायदा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े बच्चा लोग, याद ही हो गया है ये, ये बात हुई ना। आगे बढ़े, bridge bond, yes next question की तरफ बढ़ते हैं। ये बनाइए, सेलेक्ट करेक्ट स्टेटमेंट। ये आप गलती कर सकते हो, बी टू एस का स्ट्रक्चर याद कर लिया और उसके प्रॉपर्टी के साथ, अगर प्रॉपर्टी याद है तो ये बना डालिए, मुझे बहुत खुशी होगा। अमन गुप्ता आ नहीं सकता है, आएगा, बिल्कुल आएगा। देखो इस क्वेश्चन को कराते वक्त आपको सारे फंडामेंटल क्लियर हो गए कि एक एटम में कौन है, बोरोन हाइड्रोजन एक में है, एक एबव द प्लेन है, तो आपके लॉजिक इतने क्लियर होंगे कि मेंस में भी प्रॉब्लम नहीं होगी। Gaurav Saluja good morning, Gaurav Saluja hi. Select correct statement, एक भी करेक्ट हो सकता है, एक से ज्यादा भी हो सकता है, ठीक है।
तो अशरफ ने कहा बी और यश शर्मा ने भी कहा बी, राजवंत ने कहा मल्टीपल चॉइस है, सिंगल चॉइस, मल्टीपल भी हो सकता है। चेतन ने कहा बी, कुछ बच्चे ने कह रहे हैं ए, एक बच्चे ने कहा बी डी, एक ने कहा ए बी डी। ये देखिए चार आंसर तो मेरे पास अभी भी आ चुके हैं, आराम से बनाइए। So boron and boric acid used in manufacturing of Pyrex glass, Pyrex glass, Crookes glass, flint glass, lead glass, कितने तरह के ग्लास होते हैं, अलग-अलग प्रॉपर्टी के हिसाब से अलग-अलग ग्लास इस्तेमाल होते हैं। जैसे जिस कप में आप चाय पीते हो उसकी रिक्वायरमेंट सिर्फ थर्मल है, जिस कप में आप एक्सपेरिमेंट करते हो केमिकल रेसिस्टेंट होने को माँगता है और टेम्परेचर रेसिस्टेंट। जो ग्लास आपके बिल्डिंग्स के ऊपर लगती है उसकी रिक्वायरमेंट अलग है, जो ग्लास आपके गाड़ी के हेडलाइट्स में लगती है उसकी रिक्वायरमेंट अलग है। This all are the industrial products. Okay, so Pyrex glass में क्या इस्तेमाल होता है ये देखना है। Boron fibres are used in bullet proof vest. Aluminium and compounds of aluminium have some toxic nature and boron is extremely hard solid but having low melting point and electrical conductivity. So BD है, लिख कर ले लो, लिख कर दे दीजिए भानु प्रताप, लिख कर दे दीजिए आप। अच्छा बीडी है, चलो एक बच्चे का मैं बताऊँ, मैं ज्यादा समय इसमें नहीं लूँगा। देखो डी में मैक्सिमम लोग कह रहे हैं क्योंकि बोर, सबसे पहले बताता हूँ, boron and boric acid used in manufacturing of Pyrex glass, ये हीट रेसिस्टेंट ग्लास होता है, ठीक है। आप देखिए पायरेक्स ग्लास जो होता है, industrial application of borax and boric acid in manufacturing of heat resistant glass that is called Pyrex glass. और ये सब इंडस्ट्रियल लेवल के टर्म है, तो इसमें दिमाग ज्यादा मत लगाइए, इसको मेमोराइज कीजिए या बार बार रिवीजन करके पढ़ लीजिए। तो ए तो बिल्कुल सही है। Boron fibres are used in bullet proof vest, yes मेरा थोड़ा एक्सपर्टीज भी रहा है, बहुत ज़्यादा तो नहीं, बट हाँ मेरे दोस्तों ने, अ, इस पे काम किया था कॉलेज में बुलेट प्रूफ वेस्ट पे। और एक कंपनी है, अ, फ-, भा-, अ, फतेहपुर, अ, यहाँ पर इलाहाबाद के बगल में, वहाँ पर एक कंपनी लक्ष्मी कॉटसन, उसके पास थोड़ा काम होता है, मैंने वहाँ ट्रेनिंग की थी। Boron fibres are used in making bullet proof vest, तो बी भी ऑप्शन सही है। एल्यूमिनियम और एल्यूमिनियम के कंपाउंड थोड़े टॉक्सिक होते हैं, इसीलिए आजकल हाउस होल्ड में इसका ज़्यादा इस्तेमाल नहीं होता है, आप देख सकते हो। The use of aluminium in its compound for domestic purposes is now reduced considerably because of their toxic nature, तो ये भी सही है, सी। तो ओके, फतेहपुर सीकरी नहीं भाई, मुरादा, अ, कानपुर और, अ, इलाहाबाद के बीच में है। बोरोन इज एक्सट्रीमली हार्ड, बिल्कुल सही बोल रहा है, but having low melting point ये गलत बोल रहा है, तो आप इस ब्लफ में फंस गए। बोरोन का मेल्टिंग पॉइंट बहुत हाई होता है और इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी लो होता है, तो डी नहीं होगा, सिर्फ एबीसी राइट आंसर होगा। अब बताओ कितने लोगों का ए कैसे ए में बोरेक्स नहीं दिया है।
बोरोन है भाई, बोरिक्स, अच्छा मैंने गलत लिख दिया, बोरिक्स था ये, मैंने गलत लिख दिया, ठीक है कोई बात नहीं। हाँ तो ये भी गलत हो जाता, अब मैं सुधार दिया, ठीक है। सो डी गलत है, हाँ एक्सट्रीमली सॉरी, बोरोन गलत था, बोरोन के कंपाउंड लिखने चाहिए थे। So borax and boric acid, मैं ऐसे चीजों में, आ, मैं ऐसे चीजों में ज्यादा आपसे आर्गुमेंट नहीं करूंगा, ये इंडस्ट्रियल लेवल की चीजें हैं, ठीक है। तो डी नहीं समझ में आया, दिया गर्ग। बोरोन एक्सट्रीमली हार्ड होता है और इसका मेल्टिंग पॉइंट भी बहुत हाई होता है। मैंने इस क्वेश्चन को फ्रेम करते वक्त लो लिख दिया था, ठीक है, इज इट ओके? तो डी तो बिल्कुल नहीं होगा, यहां बोरेक्स होना चाहिए था, मैंने बोरोन लिख दिया था, तो ठीक है, तो बोरोन भी आंसर ये हो जाएगा। फंडा क्लियर है? देखिए ये सब क्वेश्चन ये चेक करने के लिए है कि आप एनसीईआरटी पढ़ते हैं कि नहीं। कई बार क्या होता है कि आपसे कोई पूछेगा, लिखने कहेगा तो आप नहीं लिख पाओगे, बट इस तरह के स्टेटमेंट्स आप एग्जाम में देखकर बना दोगे जब आपका रिवीजन बहुत तेज होगा। ये कई लोगों के साथ होता होगा, जैसे मैं पूछूं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा नहीं बता पाओगे, बट जैसे ही आपको चार ऑप्शन दूंगा तो आप बना दोगे, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े। अच्छा लगा ये क्वेश्चन दो, अब देखो और मजेदार क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े, चलिए, which has lowest first ionization energy. Advance के लिए कितने परसेंटाइल चाहिए चेतन? अभी इस बात पर डिस्कशन छोड़ देते हैं, नहीं तो बहुत दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। स्टार्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें। Which has lowest first ionization, ये तो मतलब इजी क्वेश्चन है, इसमें गलती नहीं होगी। बनाइए क्या होगा। थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई थी एक्चुअली, इसलिए मुझे तो कुछ हटाना पड़ा। Okay sorry. Which has lowest first ionization energy, कई लोग डी कह रहे हैं, कई लोग सी कह रहे हैं। चलो स्टार्ट करते हैं। Which has lowest first ionization energy, ठीक है बताइए। सी, एस एन की सबसे कम होगी। अच्छा देखते हैं। देखिए ये क्वेश्चन, अ, मैं अक्सर ग्रुप 13 के क्वेश्चन पूछा करता था, बट आज मैंने वो थोड़ा सा क्वेश्चन हटा दिया और मैं थोड़ा सा ग्रुप 14 पर आ गया। तो बच्चों जो बहुत भोले भाले बच्चे हैं वो क्या कहते हैं, सर ग्रुप 14 में नीचे की ओर जाएंगे तो आयोनाइजेशन एनर्जी जो है वो डिक्रीज करेगा क्योंकि मेटालिक कैरेक्टर बढ़ेगा। बट अगर केमिस्ट्री इतनी आसान होती और इतना प्रिडिक्टेबल, अ, होता तो क्या ही बात थी। तो आप एनसीईआरटी थोड़ा बहुत पढ़े होंगे, तो यहाँ पर आयोनाइजेशन एनर्जी जो फर्स्ट आयोनाइजेशन एनर्जी है नीचे जाने पर घटती जरूर है, बट टीन की सबसे कम है, लेड का इससे स्लाइटली ज़्यादा होता है। तो छोटी-छोटी बातों को जरूर याद रखिएगा, ये आपकी नज़रों को खोलने के लिए क्वेश्चन मैं रखता हूँ। नहीं प्रणब यादव, डब्ल्यू स्ट्रक्चर जो था वो ग्रुप 13 का था, ये ग्रुप 14 है, लोग भूल जाते हैं। एक्चुअली इधर में आपका जो है वो एफ कॉन्ट्रैक्शन होगा, इलेक्ट्रॉन पे होल्ड ज्यादा है। इनऑर्गेनिक की कई बार यही समस्या होगी, आपको अगर आंसर पता है तो सपोर्ट में कई सारे लॉजिक कह दीजिएगा, बट कुछ लॉजिक अगर आपको पता है, अगर आपको नहीं पता है तो आप शायद उसको प्रिडिक्ट करना मुश्किल होगा, बिकॉज केमिस्ट्री एक्सपेरिमेंटल साइंस है, कोई मैथ का फॉर्मूला नहीं है। ओके, आगे बढ़े। वाह वाह, किस बात पे वाह वाह? Tin due to inert pair effect, Kartik Raja. देखिए अगर आंसर पता है तो आपको जितनी चीज आती है उसी में आप भिड़ते रहोगे कि ये ये होता है वो होता है। अब सोचो, अब लॉजिकली सोचो कि इलेक्ट्रॉन को हटाना हुआ मुश्किल तो एनर्जी देना पड़ेगा ज्यादा। ओके, तो लेड में ये सिक्स पीरियड का एलिमेंट है, ठीक है। यहां पर इनर्ट, अ, आपका एफ कॉन्ट्रैक्शन भी लगेगा जिसके कारण इलेक्ट्रॉन पे हो, ये कह सकते हैं, ठीक है। बट आपने बच्चे लोग प्लीज सेशन को लाइक कर दीजिए जितने भी लोग हैं, और अगर पॉसिबल हो तो इसे शेयर कर दीजिए एवरीवन। मैं अटेंडेंस तो ले नहीं सकता, बट आप जितना लाइक करेंगे मेरा कॉन्फिडेंस उतना ज़्यादा होता है और आपके लिए और मैं मस्त क्वेश्चन बनाऊंगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये देखते हैं which of the following oxy acid contain both PH and PP bond simultaneously. आराम से बनाइए। ये तो अगर गलत हो गया ना तो मतलब क्या बोलूं, इस पे मैंने पर्सनली कई बार क्वेश्चन करवाया है और आपके एग्जाम में इसी बार क्वेश्चन भी आ चुका है इस पे। बनाइए क्या हो जाएगा। ये बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। चलिए ये क्वेश्चन मैंने कई बार पूछा है तो इसको मैं आपको होमवर्क दे देता हूं। ये मुझे बहुत मजा आता है इस तरह करने पे, ठीक है। ये एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है, आप इसको होमवर्क में बनाना देखते हैं, क्योंकि यार देखो इसका ऑब्जेक्टिव ये नहीं कि मैं आपको रटवा दूं, ठीक है। आप इसको देखना, इस क्वेश्चन को नाम लिखकर भी आ सकता है, तो इन तीनों क्वेश्चन का स्ट्रक्चर को आप देखिएगा, सी है लिखकर ले लो, ठीक है। <laughs> बच्चे बहुत स्मार्ट हो गए हैं, लिख ये। अच्छा ये कॉन्फिडेंस कहाँ से आता है इतना कि मतलब लिख कर ले लो, ये कहाँ से बोलना सीख गए हैं आप लोग, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को प्लीज आप यूट्यूब पे आंसर कीजिएगा, या समय रहा तो मैं लास्ट में करवा दूंगा। ये बनाइए आराम से, Find the sum of number of sigma and pi bond present in cyclotrimetasphoric acid. It will take time. अभी देखो ये जो को-, अच्छा डी नोटा होगा, ये जो क्वेश्चन है और का ऑब्जेक्टिव है सर, और का ऑब्जेक्ट, अच्छा अच्छा ये बताइए साइक्लोट्राइमेटाफॉस्फोरिक एसिड में कितने नंबर ऑफ सिग्मा बॉन्ड होंगे, पाई बॉन्ड होंगे, दोनों का सम बताइए। अब ये क्वेश्चन मस्त है, बनाइए। इट विल टेक टाइम, 2 से 3 मिनट आप समय लीजिए और बट आराम से बनाइए। इसमें मैं आपको कोई जल्दीबाजी की जरूरत नहीं है, आराम से बनाइए, ठीक है, आराम से, कोई जल्दीबाजी नहीं है, इसमें गलत होगा। पहला क्वेश्चन था ना मजेदार, देखिए बच्चे एकदम, अ, दिल छू गया। हम्म। अच्छा आप जो होमवर्क दिया है ना उसको जरूर बनाना। अच्छा एक बच्चा कह रहा है 18, एक बच्चा कह रहा है 15, ऐसे क्वेश्चंस आईआईटी में बहुत आते हैं ना, 15 18, दो क्वेश्चन तो आ गए, एक बच्चे का आया 21, बहुत यार इतना का डिफरेंस, 15 18 21, ओएच बॉन्ड भी ऐड करना है सर क्या मतलब? ओ, भाई साहब मैं आगे बढ़ गया। हाँ, find the number of sigma and pi bond present in, अरे ऐसा क्वेश्चन पूछेगा डर आखी, अरे मैंने पूछा सिग्मा और पाई बॉन्ड, ठीक है, तो सिग्मा और पाई बॉन्ड ओएच में क्या नहीं होगा, उसको भी काउंट करो, ये मुझसे क्यों पूछ रहे हो आप? Find the number of sigma and pi bond present in cyclometaphosphoric acid. तो कई बच्चों का आया 15, 18, 21, देखते हैं एक बच्चे ने तो इतना अच्छा क्लियर किया कि 15 और 3। चलिए मैं, मैं बताऊं, इसमें ज्यादा समय नहीं देंगे। आयुष्मान चौबे 18, सर मेंटी का सेशन कब है? जल्दी लेंगे, जितना ज़्यादा इंटरेक्शन होगा मेंटी भी लेना स्टार्ट कर दूंगा, कोई नहीं अगला सेशन मेंटी ही ले लेंगे, ठीक है। देन 18 इज करेक्ट। मैं बताऊं, चलिए बच्चों, इसमें कई बार आईआईटी में यह भी पूछा जा, जा चुका है कि इसमें पीपी लिंकेज कितने होते हैं, तो 0 होते हैं इस तरह से, है ना। अब देखो सिग्मा बॉन्ड काउंट करते हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12, और यहां पर एक 13, एक 14 और एक 15, तो 15 तो हो गया सिग्मा और 3 हो गया पाई, तो 18 इज द राइट आंसर। जरा बताना तो 21 कैसे आया था और 15 कहां से आया था? तो तीन सिग्मा, अ, 15 सिग्मा और 3 पाई, तो 15 और 3 18, 18 इसका राइट आंसर हुआ। बताइए तो जरा किनका गलत हुआ? नहीं नहीं अभरल आज नहीं है मेंटी, 18 इज द राइट आंसर। बताइए किसका गलत हुआ, मैं जानना चाहता हूं।
<laughs> गलती से, ठीक है। तो ये को-, इस तरह के क्वेश्चंस अक्सर एग्जाम में आते हैं। अच्छा, मैं एकदम दिल से पूछ रहा हूं, p block कितने लोग हैं जिनको पढ़ने में डर लगता है? एकदम ईमानदारी से बताना। मैं ये कई बार बता चुका हूँ, चीटिंग फ्रॉम एनसीईआरटी। ओके प्रणव, कोई बात नहीं, जिस चीटिंग से आपका भला हो कर लिया कीजिए। इसका मतलब एग्जाम में मत करना, लीगली करना, का, मतलब घर पे तो कर ही सकते हो, है ना, सीखने के लिए। अब नहीं आता है तो देख के ही करोगे, इट्स ओके, ठीक है। Find the sum of number of sigma and pi bond present in cyclotri metaphosphoric. देखो p block आप जब भी पढ़ने की कोशिश करना, सबसे पहले एनसीईआरटी पढ़ना, क्योंकि अगर गलती से आपने किसी भी कोचिंग का मॉड्यूल पहले उठा लिया या कोई बुक उठा लिया तो आपका कॉन्फिडेंस की धज्जी उड़ जाएगी, आपको लगेगा कि शायद कुछ नहीं आता है। ये होता होगा ना, आप किसी भी मॉड्यूल का या कोचिंग, अ, बुक का आप p block का क्वेश्चन उठाओगे, आपको लगेगा आपको कुछ नहीं आता है, ठीक है। और जब एनसीईआरटी पढ़ोगे तो लगेगा यार तो बहुत कुछ आता है, और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन बनाओगे तो भी बनेगा। तो जो मार्केट में बुक्स चल रही है और मॉड्यूल्स है, वो जैसे मेटलर्जी में भी सेम चीज होता है। तो सबसे पहले p block जब उठाओ तो सबसे पहले एनसीईआरटी पढ़ना, उसके बाद जो मर्जी जो पढ़ना पढ़ो, बट पहले एनसीईआरटी पढ़ना, ठीक है। फिर प्रीवियस ईयर की क्वेश्चन बनाओ अगर लास्ट मोमेंट पे हो और गलत होती है तो, ठीक है। आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन में। भानु प्रताप, एनसीईआरटी में कुछ नहीं छोड़ना, सब पढ़ना है। अब एनसीईआरटी भी छोड़ दोगे, ठीक है, ये बड़े लोगों की बात है कि इतने सारे सिलेबस को छोटे चीज में कंपाइल किया है, ठीक है। Strong in inorganic, be Andhra people are strong in inorganic, good, keep it up. Mohammad Sadiq, yes, three S P three O three. Next question की तरफ चलते हैं। ये बताइए, ये question, impurity present during lab method of preparation of nitrogen gas by reaction of ammonium chloride and sodium nitrite. ये क्वेश्चन सर मेरे क्लास का नोटिफिकेशन नहीं आता है। सौरभ झा, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बिल्कुल आएगा, नहीं आएगा तो हम देख लेंगे। भानु प्रताप ने कहा ए एंड बी। ये तो मस्त क्वेश्चन है, ये सिंगल चॉइस भी हो सकता है, मल्टीपल चॉइस भी हो सकता है। यहाँ पे कुछ लोग पॉलिटिक्स भी करते हैं, उनके आंसर देखकर आप यहाँ आंसर मत कीजिएगा, ठीक है। कैंडिडेट अपने खड़ा कीजिए। कई लोग ए बी कह रहे हैं, कई लोग ए कह रहे हैं, ए बी ए। ये मेंटी में बहुत होता है, कुछ बच्चे जानबूझ के गलत आंसर करते हैं और बच्चे उनको देखकर आंसर गलत कर देते हैं। बच्चों please like the session and अगर पॉसिबल हो तो शेयर कर दीजिए, क्योंकि आपके जो इस रिएक्शन से मेरा जोश बढ़ता है आपके साथ और मेहनत करने का, ठीक है। और जैसे जैसे एग्जाम करीब आएगा, अभी तो देखिए एडवांस के लेवल की जब चीज लाना स्टार्ट करेंगे, ए भी पक्का। और मैं जैसे ही एडवांस आएगा मैं सॉल्ट एनालिसिस से पढ़ाऊंगा in most easiest way, so don't worry. Okay, impurity present during lab method of nitrogen gas को जब अमोनियम क्लोराइड और सोडियम नाइट्राइट के थ्रू बनाते हैं, लैब मेथड है, तो कौन-कौन से इंप्योरिटी होते हैं? कई लोग ए बी कह रहे हैं, कई लोग ए कह रहे हैं। तो इसमें मैं कुछ नहीं कहूंगा, आई एम नॉट, uh, कोई साइंटिस्ट नहीं हूं। तो एनसीईआरटी में बहुत सुंदर अक्षरों में लिखा हुआ है, in laboratory dinitrogen gas is prepared by treating an aqueous solution of ammonium chloride with sodium nitrite.
बट बोला है कि some amount of NO and HNO3 are also formed in this reaction. These impurities can be removed by passing the gas through aqueous sulfuric acid. तो इस पे बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन बन सकते हैं। यस, बहुत अच्छा, अ, तरसिम सिंह, ठीक है। तो NO and HNO3 both are the right answer. So A and B is the right answer. कितने बच्चों को प्लस फोर मिला? कई लोग ए भी कहें, कई लोग बी भी कहें, ठीक है, बट इसका राइट आंसर दोनों था ए बी। हाँ बिल्कुल एनसीईआरटी से, और ये मेरा बनाया हुआ क्वेश्चन है, यहाँ मैं प्राउडली कह सकता हूँ these question are framed by Mritunjay Kumar sir. मैं अभी टेंथ में हूँ, बस वीडियो लाइक करने रोज आता हूँ because you are, uh, Saurabh Jha, बहुत बहुत शुक्रिया, आप पढ़ते रहिए। दिया घर कह रहे हैं कट, अच्छा अरे ऐसे लफ्ज ना कहो, मैं जोश में पढ़ देता हूँ, अच्छी बात नहीं है। कई लोगों को माइनस वन मिला, अपनी गलती को एक्सेप्ट कर रहे हैं, ये बहुत बड़ी बात है, ठीक है। चलिए अब दोबारा प्रॉमिस कीजिए खुद को कि दोबारा गलती नहीं करेंगे। तो देखो एन टू गैस जब लैब में बनता है तो ये इम्प्योरिटी होता है, और इसको हटाने का ये तरीका है कि sulphuric acid with potassium dichromate के साथ सॉल्यूशन से उस गैस को पास करते हैं। तो ये सब चीज़ों को याद रखिए। हाँ एक दिन में तो नहीं याद हो सकता क्योंकि दिस इज नॉट फार्मूला। आप इसको रिवीजन बढ़ाइए, ऑटोमेटिक आपके दिमाग में चला जाएगा। तो आगे चले, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े अगर इजाजत हो तो। सर मैक्सिमम क्वेश्चन एडवांस में कहाँ से आते हैं इनऑर्गेनिक में? अमन गोयल, इसका आंसर कोई भी दे दे तो मत फंसिएगा उन चीज़ों में, ठीक है। अगर ऐसा होता तो आप समझ रहे हो आप क्या पूछ रहे हो, और कोई ट-, मैं इतना बड़बोला भी नहीं कि ये बोल दूं यहीं से आप, ऐसा कुछ नहीं है भाई। अब कई बार मेंस में तो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से क्वेश्चन नहीं आया, थर्मोडायनेमिक्स से नहीं आया, तो क्या नहीं पढ़ोगे? सब कुछ पढ़िए, और जो बच्चे अच्छा पढ़ाई कर रहे होते हैं वो पढ़ते ही हैं सब कुछ, ठीक है। मत फंसिए इन चक्रों में, कैसे पढ़े क्या करे, पढ़ाई वही पढ़िए जो आंसर के करीब ले जाए और मैक्सिमम एफिशिएंसी रख के आपके मार्क्स को बढ़ाए, ठीक है। दुनिया के जितने मोटिवेटर लोगों से मिल लीजिए, उससे नंबर नहीं बढ़ेगा, लास्ट में वही बोल कर जाएँगे, मेहनत कीजिए। Amit Mantra, good morning, good morning बच्चों, सेशन को प्लीज लाइक करते चलिए एवरीवन। नितिन यादव ने कहा next, yes command accepted. So एक मिनट, क्या हो गया ये, नेक्स्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन तो अगर गलत हुआ तो बहुत दुख होगा। Which reaction represent natural method of ammonia manufacturing? बहुत सुंदर क्वेश्चन है और मैंने बहुत दिल से इस क्वेश्चन को बनाया था आज से लगभग पांच महीने पहले। Which reaction, which reaction represent natural method of ammonia manufacturing? अगर आपका आईटी, ठीक है, अगर आपको आईआईटी जाना आपको रियली में बहुत पसंद है और आपका रियल में आपका पैशन है, तो कोई आदमी आपको डेली मोटिवेट करे ये जरूरी नहीं है और ये होना भी नहीं चाहिए। अगर आपको आईआईटी आपके लिए लाइफ में मायने रखता है और आप रियली में दिल से मेहनत करते हो तो आपको किसी दूसरे की मोटिवेशन की जरूरत नहीं होनी चाहिए। यही रियल मोटिवेशन है, ठीक है। आप सोचो कि कोई एक आदमी आए और मुझे मोटिवेट करे डेली डेली, तो ये गलत बात है, और अगर ऐसा है तो फिर गलत डायरेक्शन पे जा रहे हैं।
कोई चीज इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन नहीं बनता है तो आप उसको खुद टैकल कीजिए और इस जोश से खुश हो जाया कीजिए कि अरे मुझे आईआईटी जाना उसके लिए जरूरी है, नहीं आता है सीखना है। कई बच्चे सीख रहे हैं यार इसमें तो कोई गलती नहीं किया। नाइट्रोजनस डिकम्पोजिशन ऑफ, uh, यूरिया है ना, हम ये बनता है, देखते हैं। तो आईआईटी ने कहा है अमोनिया इस, अच्छा आपको एक बड़े मजेदार चीज बताऊंगा, ammonia is present in small quantity in air and soil, so nitrogenous organic matter का जब डीके होता है तो अमोनिया बनता है इन नेचर में, तो C is the right answer. अच्छा आपको पता है, देखो अमोनिया से कई सारे फर्टिलाइजर्स बनते हैं, आपको पता है ना, कई सारे फर्टिलाइजर्स बनते हैं, और अमोनिया बनता है H two, H two plus N two से कॉमर्शियली हेबर प्रोसेस से, आपको पता है। और अमोनिया बहुत, अ, एच, अमोनिया से एच एन ओ थ्री भी बनता है, ठीक है, जो कि बहुत एक्सप्लोसिव है, अब किंग ऑफ केमिकल्स कहा जाता है। और अमोनिया नेचर में बहुत स्लो प्रोसेस से बनता है, इसीलिए हेबर प्रोसेस के बहुत इंपॉर्टेंस है अमोनिया बनाने के लिए, और अमोनिया इंपॉर्टेंट है कई सारे कंपाउंड को बनाने के लिए, ठीक है। इसीलिए इसका इंडस्ट्रियल कीमत बहुत ज़्यादा है और ये प्रोसेस बहुत स्लो होता है, इसीलिए हेबर प्रोसेस हमारे लिए बहुत मायने रखता है, ठीक है। आप खुद सोचो ना, अमोनिया का कितना एंड यूज है, अमोनिया का कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है, और अमोनिया नेचर में बनता ही नहीं है बहुत फास्ट रिएक्शन से, अमोनिया बहुत स्लो बनता है। सर ड्रॉप लेना अच्छी बात है क्या सर? मधुसूदन बच्चा, ड्रॉप लेना या नहीं लेना ये इतना जल्द अस्टा, इसका कोई गीता का लिखा हुआ कृष्ण जी का कोई स्टेटमेंट नहीं है कि मैं बता दूं। ये डिपेंड करता है person to person, situation to situation और मोटिव और माइंडसेट टू माइंडसेट, ठीक है ना। कोई, अ, बहुत ज़्यादा ड्रॉ, इसका ये बहुत सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, मैं इसको ऐसे नहीं बता सकता, इट विल टेक टाइम, ठीक है। ये हर लोगों की कंडीशन पे डिपेंड करता है। ओके चलिए, ऐसे तो अगर देश, चल मैं भटकना नहीं चाहूँगा। Okay so is it okay, ठीक है। दिया गर्ग, हाँ मैंने ड्रॉप लिया था बट मेरा रीजन कुछ और था, मैं इंजीनियरिंग की तैयारी में नहीं था, मैं मैथमेटिक्स ऑनर्स कर रहा था, फिर बाद में मैं पटना आया, ठीक है। फिर आनंद सर, सॉरी शायद इस तरह मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहिए। ओके, एक ऑप्शन फैक्ट्रीज में यूज कर रहे हैं। ओके यस यस बच्चा, सी कितने को प्लस फोर मिला बताइए, कितने लोगों का आंसर सही हुआ? सो नेचर, नेचुरल मेथड बनने का क्या है, और ये बहुत स्लो प्रोसेस है, ये बहुत स्लो प्रोसेस है। नाइट्रोजनस डिकम्पोजिशन ऑफ ऑर्गेनिक मैटर और nitrogenous decay of nitrogenous organic matter. Aviral Dixit सबसे ज्यादा इमोजी भेजते हैं, शुक्रिया सर। आप पटना के हैं? यस, सिल्वर सुभाष। आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन में पहले भी कई बार, yes yes Bhanu Pratap, which carbonate on heating left no remaining, no remaining मतलब नो रेसिड्यू, आप ऐसे लिख सकते हो, रेसिड्यू नहीं बचेगा। आराम से बनाइए।
यस शर्मा, मैं ये सब नहीं बता सकता, ठीक है, मैं किसी बड़े आदमी का नाम लेकर अपना नाम नहीं जोड़ना चाहता। It's okay. Which carbonate on heating left no residue और रिमेनिंग, मुझे अपना काम करना। Which carbonate on heating left no residue और रिमेनिंग। देखो इनको हीट करोगे तो सीधा मेटल देगा, O2 देगा और CO2 देगा, बट इसे हीट करोगे तो NH3 देगा, H2O देगा और CO2 देगा। सारे के सारे गैसियस फॉर्म में रिलीज हो जाएँगे और ये कोई भी रेसिड्यू हीट नहीं छोड़ेगा। क्या ये बच्चे तो स्मार्ट हो गए हैं एक्चुअली, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन में तब आपको कोई नहीं फंसा सकता। अच्छा आ, आगे क्या करें, मैं p block के और कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन लाऊं, जैसे कि स्टार्टिंग में इंटीजर बनाया था, तो क्या मैं इंटीजर बनाना स्टार्ट करूँ? सो, थोड़े से टफ क्वेश्चन की तरफ चलूं, जो मैं आगे में, मैं अगर मैं एक session और प्लान करूँ तो उसमें क्या मैं आपको थोड़े तगड़े क्वेश्चन दूँ या सिंपल ही करना चाहते हैं या एडवांस के लिए स्टार्ट करें? मेंटी, ठीक है, ओके सर, कोई ना, ओके ओके यस, मेंटी कह रहे हैं, ठीक है, देखता हूँ बच्चा लोग। सर एडवांस टाइप के क्वेश्चन करवाए, ठीक है बच्चा, कुछ एडवांस भी करवाया, एक बार मेंस खत्म होने दीजिए, फिर देखिए आप एडवांस एडवांस क्या करते हैं एडवांस में, ठीक है। और मैं आपको सॉल्ट एनालिसिस का सीरीज चला दूँगा। अच्छा, कितने लोग हैं जो सॉल्ट एनालिसिस का, अ, सीरीज करना चाहते हैं, कंप्लीट सॉल्ट एनालिसिस? कितने लोग ऐसे हैं? कितने लोग ऐसे हैं जो सॉल्ट एनालिसिस पढ़ना चाहते हैं? मी, ठीक है, एडवांस, यस, को मैं उसको लाऊँगा क्योंकि मैं प्लान करूँगा एकदम, आपको प्रॉमिस करना होगा कि एकदम रेगुलर बने रहेंगे, फिर मैं स्टार्ट करूँगा, ठीक है। होल इनऑर्गेनिक कॉम्प्लेक्स क्वेश्चंस, ठीक है, चलिए मी तो नीट के लिए प्लीज सिल्वर सुभाष, ये तो नीट के लिए भी है, देखते हैं, मैं सर से पूछता हूँ, नीट चैनल पर अगर मुझे अलाउ करेंगे तो मैं जाऊँगा, ठीक है। चलिए पहले मेन लेवल, ठीक है, ये बताइए, ये तो गलत नहीं होना चाहिए। Oxide of nitrogen formed with reaction of HNO3 plus P4O10, बनाइए। Oxide of nitrogen formed with reaction of HNO3 plus P4O10. D, D, D. Two molecules of water should be.
सही है, कॉन्सेप्ट ही आपने पकड़ लिया एकदम से, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। तो बच्चों ने गलती नहीं किया। देख, अच्छा ये क्वेश्चन आपको क्यों आता है मैं जानना चाहता हूँ, ठीक है। ये मेरी शिफ्ट में आया था, बहुत इजी क्वेश्चन है, एन टू ओ फाइव बनेगा, ठीक है। राइट आंसर इज डी, ठीक है, राइट आंसर इज डी। बहुत अच्छी बात कर रहे हैं आप। पी फोर ओ टेन बहुत स्ट्रॉन्ग डिहाइड्रेटिंग एजेंट है। अगर दो मॉलिक्यूल हम लेंगे और एक वाटर हटा देंगे तो क्या बन जाएगा, एन टू ओ फाइव। तो डी सर राइट आपकी वजह से, ठीक है। इतने स्टूडेंट सही आंसर देते हैं तभी 25 इवनिंग जैसा हाल हो जाता है। अवरल देख तो <laughs> डी एन टी ए के आने वाले पेपर की कसम, एसिडिक ऑक्साइड, यस बच्चे यार नेचर के साथ याद किया, ठीक है, बहुत अच्छे। So N two O five is the right answer, okay. अच्छा ये टेबल सबको याद है ना, जैसे कि सारे के सारे कलरलेस होते हैं, ठीक है, चार कलरलेस है, बस एक ब्लू है और एक ब्राउन है, और ये आईआईटी में कई बार आ चुके हैं। इस तरह के ऑब्जर्वेशंस को क्लियर रखिएगा, ठीक है। अमोनियम नाइट्रेट को हीट करने पे एन टू ओ मिलता है, ठीक है, इस एनओ का मेथड, तो इस तरह की चीज़ों को आप याद रखिएगा। पिक-, अ, इस तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बहुत आते हैं, और सारे के सारे एसिडिक ऑक्साइड है, इन दोनों को छोड़कर ये दोनों न्यूट्रल है। ये सब आईआईटी कई बार पूछ चुके हैं, तो एनालिसिस क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। एनालिसिस, नीतू मैं इस तरह की बातें यहाँ पे नहीं बोल सकता बच्चा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये देखिए क्वेश्चन मजेदार है, अभिरल बताइए आराम से क्या होगा। Chlorine react with hot and concentrated NaOH and produced compound X and Y. Compound X give white precipitate with silver nitrate solution. The average bond order between ClO atom in Y is. ये क्वेश्चन बहुत एग्जाम में आ चुका है। मुझे लगता है कि आईआईटी को इस तरह की क्वेश्चन पे बहुत भारी क्रश है। Cl2 plus cold NaOH, Cl2 plus hot NaOH, ये कितनी बार एग्जाम में आया है। और कार्तिक राजा ने यू क्वेश्चन आंसर फेंक दिया। कुछ बच्चों के आंसर आए 1.67, एक आंसर आया 1.33। आराम से बनाइए, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत बार आ चुका है। <laughs> बनाइए आराम से, टेक योर टाइम। जैन 2020 में दिया था, हाँ सिद्धार्थ बहुत अच्छा। आईटीएन अमन 1.6, 1.67, 1.75। अगर जो ये गलत हुआ ना तो ये तो मतलब आप पिटाई डिजर्व करते हो इस क्वेश्चन पे, अगर ये गलत हुआ तो।
देखते हैं क्या आंसर आता है। ठीक है, मैं इसका आंसर पेस्ट करके लाया हूं ताकि समय ज्यादा ना ले। मैं बताऊं, नहीं आ रहा भानु प्रताप, कोई नहीं, बहुत आसानी से बन जाएगा। पहले क्या कहा रहा है, क्लोरीन रिएक्ट करेगा NaOH के साथ, ठीक है, हॉट एंड कॉन्क, और बनेगा एक्स एंड वाई। जो एक्स है वो AgNO3 के साथ AgCl का प्रेसिपिटेट दे रहा है, बट वाई, जो वाई बना है वहां पे Cl और O का बॉन्ड ऑर्डर आपको निकालना है, ये क्वेश्चन में एक्चुअली। तो 1.33, 1.67, 1.75, ठीक है, मैं बनाऊं, परमिशन है मुझे बनाने की, मैं बनाऊं, स्टार्ट करूं। साकेत गति, ठीक है, देखो बच्चा, जब Cl2 NaOH के साथ रिएक्शन करेगा हॉट एंड कॉन्क कंडीशन में तो NaClO3 बनता है। ये X हो गया, ये Y हो गया। अगर ये कोल्ड होता तो ये NaCl प्लस NaClO बनता है, आप इसको याद रखिएगा। तो ये हो गया आपका X, ये प्रेसिपिटेट दे दिया। अब ClO3 का बॉन्ड ऑर्डर होता है कुछ ऐसा, ये सबको पता है ना, ये स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होता है ClO3 का, एक्सट्रीमली सॉरी, ये स्ट्रक्चर होता है, किसको याद है? ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में क्या होगा, बॉन्ड ऑर्डर हो जाएगा 1 plus number of pi bond divided by number of sigma bond. So 1 plus two by three, क्या आ रहा है बच्चा लोग, 1.67 इज द राइट आंसर। कितने लोगों का आंसर आ गया बताइए, 1.67। आज के बाद कोई दिक्कत होगी इसमें? जिन लोगों ने बनाया उनको बहुत बहुत मुबारक। आदित्य ठाकुर गलत कर गया। ClO3 का स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होगा, ठीक है। कैसा लगा ये क्वेश्चन बताइए? नो दिक्कत। किसी बच्चे को दिक्कत? एक बार इस क्वेश्चन के बारे में बता दीजिए। सर हमसे सिग्मा और पाई बॉन्ड नहीं निकलता। खुशी सिंह, मुझे लगता है सिग्मा और पाई में क्या दिक्कत है, ये तो मतलब क्या बोलते हैं, मैं कुछ नहीं बोलूंगा, ठीक है। दिया गर्ग प्लस फोर, स्टाइलिश प्लस फोर, किनको प्लस फोर आया और किनको माइनस वन आया, मस्त क्वेश्चन, ठीक है। अब ऐसा ही क्वेश्चन में फ्रेम करने की क्वेश्चन करूंगा। जमुना Cl2 के साथ जब हॉट एंड कॉन्ग NaOH रिएक्शन करेगा तो NaCl और NaClO3 बनाएगा, ठीक है। और NOClO3, ClO3 का स्ट्रक्चर ये होता है, तो 1 plus number of pi bond, 2 pi bond है और 3 इसमें सिग्मा बॉन्ड है, तो बॉन्ड ऑर्डर आ गया, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। Find hybridization oxide of nitrogen formed when Cu react with hot and conc HNO3. Sir, is the formula applicable for benzene? जहां भी रेजोनेंस होगा चलेगा।
Find hybridization oxide of nitrogen formed when Cu react with hot and conc HNO3। देखो इस क्वेश्चन में कंफ्यूजन आएगा, इसीलिए आपको हो सकता है ये क्वेश्चन आपको पता ही ना चले कि क्वेश्चन कह क्या रहा है। इसीलिए मैं आपको एक बहुत अच्छा वीडियो लिंक शेयर करूंगा, मैं अभी के अभी अपने केमट्रॉन चैनल पे लिंक शेयर करूंगा ताकि आप आगे से पढ़ कर रखो और आगे फंसो नहीं ऐसे क्वेश्चन में। बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आया है। अच्छा, टेलीग्राम ग्रुप पे सब हो ना इस केमट्रॉन पे, देखो मैं एक अभी लिंक भेज रहा हूं, उस पे एक मैं लिंक भेज रहा हूं, भेज दिया। अच्छा, आपको ये आता है क्या कि जैसे कि एक मॉलिक्यूल है NO2, यहां पर एक ऑड इलेक्ट्रॉन है, तो ऑड इलेक्ट्रॉन का क्या करेंगे, हाइब्रिडाइजेशन में क्या होगा, आपको ये नहीं पता है ना? तो देखो मैं अभी थोड़ा सा हिंट दे के छोड़ता हूं, और केमट्रॉन पर मैंने अभी अभी एक लिंक शेयर किया है जिसमें ये बताया गया मात्र 10 मिनट में hybridization of odd electron species. दो केस है और दोनों डिस्कस किया है, जैसे NO2 का, NO का, ClO2 का, ClO3 का, और ये सब आपके सिलेबस में है, इसीलिए मैंने आपको पढ़ाया है। तो ये देखो क्या होगा, कॉपर जब डाइल्यूट के साथ रिएक्शन करेगा तो NO बनाता है, HNO3 के साथ रिएक्शन करेगा तो NO2 बनाता है। तो NO2 का हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा, NO2 का हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा, मेरे नीचे दिए गए लिंक से आप शेयर आप देख सकते हो, ठीक है। देखो रटने वाली बात नहीं है, sp2 कितने लोग हैं जो वहां पे ग्रुप पे ज्वाइन किए हुए हैं केमट्रॉन पे, सबको लिंक मिल गया? एक बार कंफर्म कीजिए मुझे, सबको लिंक मिल गया एक बार बताइएगा। मैं टेलीग्राम का लिंक भी एक बार दे देता हूं क्योंकि आखिरी मोमेंट है, मैं चाहता हूं कि किसी भी बच्चे को इसमें कोई दिक्कत ना रहे, ठीक है। मैं आपको लिंक भी शेयर कर देता हूं टेलीग्राम का। ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, आप इसको ज्वाइन कीजिएगा, वहां पर आपको मिल जाएगा, ठीक है। और एसपी होगा या sp2 होगा, I am not in Chemtron, ठीक है। मैं ये लिंक आपको भेज रहा हूं केमट्रॉन, ओके। आप यहां, आपको इसमें सारा डिटेल मिल जाएगा, ठीक है। इज इट ओके? लिंक मिल गया, ग्रेट। तो मैं आगे बढ़ता हूं, आप वहां पर सीख लेना। Which of following xenon oxo compound may not be obtained by hydrolysis of xenon fluoride? और इस पीपीटी जो अभी मैं पढ़ा रहा हूं, ये पीपीटी भी मैं केमट्रॉन पे सेंड कर देता हूं क्लास के बाद। मजा आ गया सर क्वेश्चन करके, भोले सिवाय, ठीक है, बनाइए। डी बी डी बी, ओ इस क्वेश्चन में भी गलती, मैं सोचा नहीं था ऐसा। मानस के डी, कई लोग डी कह रहे हैं। ये क्वेश्चन XCF2 XeF4 और XeF6 के हाइड्रोलाइसिस पे बेस्ड है और एग्जाम में बहुत ज़्यादा आता है क्वेश्चन, ठीक है। तो डी लिख कर ले लो। अच्छा लिख कर दे रहे, अच्छा इत, इतना कॉन्फिडेंस है, देखो कुछ तो ए भी कह रहे हैं, तो जो डी लिख कर दे रहे हैं ए वाले क्या, उनको जरा आंसर दीजिए ए क्यों होगा, डी आपकी कसम। मैं बताता हूं, देखिए XeF2 का जब हाइड्रोलाइसिस होगा तो XeHF और O2 बनेगा। XeF4 में XeHFO2 तो बनेगा ही, साथ ही साथ XeO3 बनता है, और XeF6 का कंप्लीट हाइड्रोलाइसिस और ये है पार्शियल हाइड्रोलाइसिस। तो भाई साहब XeFO4 कहीं नहीं बनता, so D is the right answer. हाँ लिख के दिया आपने, सही है बिल्कुल। <laughs> ठीक है चलिए बच्चा लोग session को प्लीज लाइक कर दीजिए जो लोग लाइक नहीं करते हैं, और अगर दिल करे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ठीक है, प्लीज शेयर कीजिए, क्योंकि आपके इस रिएक्शन से मुझे बहुत जोश आती है आपके लिए और मेहनत करने की, ठीक है, और इस चैनल पे मैं इस तरह और मेहनत करता रहूँगा, ठीक है। डी नहीं होगा वरना मूछ मुड़वा दिया होता, मूछ मुड़वा लेंगे। अच्छा है अभी इस, आपके मॉस्टेच हैं प्लस फोर। चलिए I T N अमन, आगे क्वेश्चन पे चले, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। गलत मत कीजिएगा, बहुत सोच समझ के क्वेश्चन बनाया हुआ है। How many statements are correct? क्या अमोनियम नाइट्रेट को हीट करते हैं तो N2 gas बनता है? एक। क्या सिल्वर कार्बोनेट को हीट करेंगे तो दो गैस रिलीज होगा? Oxide of lead can easily produce O2 gas on heating, नहीं पता। Copper with dilute HNO3 produces NO2 gas. Molybdenum is used as catalyst in Haber process. X-ray tube are made up of beryllium, एक आ गया एस ब्लॉक से। स्कैंडियम 3 प्लस सॉल्ट्स आर जनरली कलरलेस। आराम से बनाइए, ये एक क्वेश्चन आपके पूरे कॉन्सेप्ट को चेक कर लेगा। तो मैं आने वाले समय में ऐसे क्वेश्चंस भी रखूंगा। This is the best integer type of question. बनाइए। How many statements are correct? 1 2 3 4 5 6 7, 7 statement दिया है और बताना है कि इसमें कितने ऑप्शन सही है। आराम से बनाइए, है ना बढ़िया सवाल। एक तरीके से ये C E F G are correct, मतलब आपके 4 आया, एक बच्चे का 4 आया, एक बच्चे का 5 आया, ठीक है। I T Ns का भी 5 आया, ठीक है। अविरल दीक्षित ने 4 कहा, 4 5 में लोग जा रहे हैं, ठीक है। Take your time, take your time, 1 से 2 मिनट में और देता हूं फिर बनाएंगे, ठीक है। कल थोड़ी सुबह उठने में जल्द लेट हो गई थी मुझे, तो क्वेश्चन कम बना पाया था, आज थोड़े ठीक क्वेश्चन बना लिए थे और आगे और भी अच्छा करेंगे, ठीक है।
सॉल्ट एनालिसिस वाला मैं जल्दी प्लान कर लूंगा, मैं फिजिकल ऑर्गेनिक को ब्लेंड करूंगा थोड़ा थोड़ा, ठीक है, एप्लीकेशन वाइज, तो आगे और session में मजा ही आएगा। How many statements are correct? Ammonium nitrate on heating, चलो A and D are incorrect. मैं बताता हूँ, देखिए इसको जब हीट करेंगे तो N two, N two O gas बनता है और ये आईआईटी में ना जाने कितनी बार आ चुका है, तो ये तो गलत है। सिल्वर कार्बोनेट को जब हीट करोगे तो ये Ag plus O two plus C O two तीनों बनेगा, तो दो गैस रिलीज करेगा, यानी बी सही है। आपने ग्रुप 16 पढ़ा होगा तो आपको पता चला होगा कि कुछ ऑक्साइड को डायरेक्टली हीट करोगे वो ऑक्सीजन गैस रिलीज कर देगा, जैसे लेड ऑक्साइड है वो डायरेक्ट ऑक्सीजन दे सकते, इवन उनका ये मैन्युफैक्चरिंग मेथड है, ठीक है। तो आप ले oxide of lead can easily produce O two gas on heating, yes C सही है। Copper with dilute H N O three N O two gas बनाता है, नहीं गलत है, एनओ गैस बनाता है, एनओ टू कंसंट्रेटेड के साथ बनाता है, ठीक है, और डाइल्यूट के साथ वो एनओ बनाता है, तो भाई डी तो गलत हो गया, तो डी नहीं होगा आंसर। ई में आते हैं, molybdenum is used as catalyst in Haber process of ammonia, गलत है, आप यहीं पे फंस गए होंगे एक्चुअली। क्यों? क्योंकि पुराने मेथड से अगर आप देखोगे तो क्या बना हुआ है, ठीक है, क्या बनेगा, iron is used as catalyst and molybdenum is used as promoter. कितने लोगों ने इसको ध्यान नहीं दिया? प्रमोटर मतलब जो उसकी एफिशिएंसी को और बढ़ाता है। सपोज कोई कैटलिस्ट ऐसा है और इस पे एच टू गैस आया, जब प्रमोटर इस्तेमाल करोगे इसके बीच में चला गया और उसके गैप को बढ़ा दिया, मान लिया। अब हाइड्रोजन गैस पहले एक एच एच यहां डिपॉजिट होता था, अब यहां होगा, तो दोनों की डिसोसिएशन एनर्जी कम हो जाएगी, तो प्रमोटर अलग तरीके से काम करता है, ठीक है। So molybdenum is use as catalyst नहीं होगा एक्चुअली, सबको समझ में आया, ठीक है। X-ray tube are made up of beryllium, बिल्कुल सही है, मैंने गलती से एक एस ब्लॉक मिला दिया। और स्कैंडियम थ्री प्लस, स्कैंडियम क्या होता है, three D one and four S two, तो स्कैंडियम थ्री प्लस क्या हो जाएगा, थ्री डी जीरो, और डी जीरो कलरलेस होगा, सो जी भी सही है, तो राइट आंसर होगा चार। कितने लोगों को प्लस फोर मिला? So four is the correct answer. कितने लोगों को प्लस फोर मिला? एफ ई होता है कैटलिस्ट, हाँ आप एनसीईआरटी में देखोगे तो आपको एफ ई लिखा मिलेगा। कितने लोगों का सही हुआ? ठीक है भानु, कितने लोगों का आंसर सही हुआ? सर ए में एन टू नाइट्राइट से होता है भाई, आप ये देख लेना एनसीईआरटी में मिल जाएगा, ठीक है। कितने लोगों का आंसर सही हुआ? ई गलत हुआ। हाँ देखो ये सब क्वेश्चन मेरे फ्रेम किए हुए हैं, तो ये सोचकर iron is used as catalyst and molybdenum is used as is used as promoter, ठीक है। चलो तो मैं आगे बढ़ जाऊं। <laughs> बढ़िया था ना क्वेश्चन? ऐसे क्वेश्चंस आपका ना लॉजिक बहुत क्लियर करेगा, है ना।
आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन में ओवर कर दो, ठीक है। अरे अभी कैसे, which can be used as nitrogenous fertilizer, ammonium nitrate, urea, ammonium phosphate, या इनमें से कोई नहीं। लेट्स गो आगे, ये कौन सा लैंग्वेज है भाई? चलिए, which can be used as nitrogenous fertilizer, B. यार ये कुछ ज्यादा इजी नहीं हो गया? सब लोग बी आंसर करना स्टार्ट कर दिए, सब लोग बी कह रहे हैं। यार इस क्वेश्चन में गलत नहीं होना चाहिए। एक ने कहा सी, एक ने कहा बी, एक ने कहा सी, एक ने कहा ए बी सी। चलो शुक्र है कोई डी तो नहीं बोला। एक ने कहा ए सी, एक ने कहा ए बी। ये भारत है भाई, ठीक है, यहाँ पे लोकतंत्र है, लोगों के अलग-अलग भावनाएं हैं। B C A B, A B भी आ गया। हाँ, और कोई कॉम्बिनेशन? यार मैथ वाले हो, कुछ लगाओ कॉम्बिनेशन और क्या बन सकता है? सी ए, ए सी नहीं बन, अच्छा बन गया है। ई, चलिए मैं बताऊं इसका आंसर। देखो बच्चा लोग, ammonia is used to produce various nitrogenous fertilizer, ammonium nitrate, urea, ammonium phosphate, ammonium sulphate, ये सब के सब फर्टिलाइजर है भाई। ये ए बी सी तीनों आंसर होगा। अच्छा कितने को फोर मिला जरा बताइए तो, प्लस फोर, ये फंस गए आप। यूरिया में तो कोई डाउट ही नहीं था एक्चुअली, अगर यूरिया में कोई डाउट नहीं था तो नन भी नहीं हो सकता था। सिर्फ ए और सी में कंफ्यूजन था कि आपने पढ़ा है कि नहीं। कितने लोग फंस गए? सर आपके साइंस से मोहब्बत कमाल है। मैंने ऐसा कुछ नहीं किया है, बट हाँ आप अच्छा जरूर कीजिए लाइफ में साइंस में। हमको लगा सिंगल करेक्ट है, यार लगता बहुत कुछ है, ठीक है, बट क्या करें, हमको क्या लगता है उससे दुनिया होता ही नहीं है, और हमको तो बहुत कुछ। चलिए माइनस वन माइनस टू, तो अच्छा लगा नहीं क्वेश्चन? देखो मैंने सिंपल सा क्वेश्चन एक फ्रेम किया, मैंने जानबूझकर नन डाला था, मैं चाहता था अमोनियम सल्फेट भी डाल सकता था, ठीक है, बट मैंने इसे हटा दिया था एक्चुअली, ठीक है। आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन पर, मिस्टर आइकोनिक, ठीक है, चलो एवरीवन आगे बढ़ते। ये क्वेश्चन बहुत सुंदर है, आराम से बनाइए। अल्फा ब्लैक फास्फोरस, आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है, खुशी में करेक्ट मत बता देना। Alpha black phosphorus is found by heating red phosphorus, पता नहीं। Beta black phosphorus does not burn in air up to 875 kelvin. White phosphorus readily catches fire in air to give dense fume of P4O10. Red phosphorus does not react with caustic alkalis. बना, बहुत मस्त क्वेश्चन है ये।
बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है और आंसर आ गया ए तो पक्का ठीक है। अरे मैं इनकरेक्ट पूछा हूं भाई साहब, आप इनकरेक्ट क्यों बता रहे हो? कई बच्चा डी बोला, कई बच्चा ए बोला, ठीक है। I got 99.58 thanks to you. ये आपका बड़प्पन है कि आप अपनी अचीवमेंट की, अ, क्रेडिट मुझे दे रहे हैं आप, ऐसा कुछ भी नहीं है। ए डी सी भी आ गया, ठीक है। ये क्वेश्चन किसी एग्जाम में आया हुआ ही है शायद, और बहुत टिपिकल क्वेश्चन है ये। मुझे भी बहुत अजीब सा लगा था कि इतना डेप्थ तक जाकर आईटी क्वेश्चन कर रहा है। सी बी, मैं बताऊं, मैं बताऊं इस क्वेश्चन में पूछूंगा लास्ट में कि क्या प्ल-, आ, क्या अच्छा पॉजिटिव, मतलब किसको प्लस फोर मिला और किसको माइनस वन मिला। मैं बताऊं, एरोस्पेस इंजीनियर बी, जाइए एरोस्पेस इंजीनियरिंग आईआईटी बॉम्बे में है ना, मेरे, मेरे रिलेटिव वहाँ प्रोफेसर हैं, डिपार्ट एरोस्पेस इंजीनियरिंग में ही डिपार्टमेंट में, ठीक है। धीरज कुमार, चलो मैं बताता हूँ। देखो अगर आप एनसीईआरटी देखोगे तो अल्फा ब्लैक जो है, अल्फा ब्लैक फास्फोरस तब बनता है जब रेड फास्फोरस को हीट करते हैं, ठीक है। तो यानी कि ये तो बिल्कुल सही है। Beta black phosphorus does not burn in air up to 875। देखो ये डेटा यहां पे दिया गया था, beta phospho, beta phosphorus it does not burn into air up to 673 kelvin. तो ये स्टेटमेंट एक्चुअली गलत हो गया, ठीक है। मुझे बहुत स्पेसिफिक लगा था कैसे इतना, इतने डेप्थ तक क्वेश्चन पूछा। डी ये देखो तो आना चाहिए। P four O ten, P four को जब जलाओगे तो इसी का फ्यूम देता है, ये एनसीईआरटी का लाइन है एक्चुअली, ये बिल्कुल सही है। और आपको पता है जब वाइट रेड फास्फोरस बनता है तो उसमें कुछ कुछ रेड फास्फोरस बच जाते हैं, तो रेड फास्फोरस और वाइट फास्फोरस को अलग करने का तरीका ही यही होता है कि इन दोनों को रिएक्शन करवा दो, तो सिर्फ रेड वहां पे वाइट उसे रिएक्ट करता है, रेड नहीं करता है। अब यही अमन गोयल, अब बताओ टेम्परेचर कौन याद रखता है, बट ऐसे क्वेश्चन भी किए गए। हाँ, टेम्परेचर अगर आपको याद नहीं है तो आपको ये सब चीजें पता होनी चाहिए थी। रेड फास्फोरस और व्हाइट फास्फोरस को अलग कर, जब व्हाइट रेड फास्फोरस बनाते हैं तो वहां पर थोड़ा सा व्हाइट फास्फोरस भी एज ए इम्प्योरिटी रहता है, तो उसको अलग करने का मेथड यही है कि NaOH से रिएक्शन करा दो तो व्हाइट रिएक्ट करके अलग हो जाएगा, ठीक है, और रेड बच जाएगा। तो डी भी सही था, ये भी एनसीईआरटी से था और ये भी एनसीईआरटी से था, तो आप इसको एलिमिनेट कर सकते थे। तो ये क्वेश्चन मैं इजी नहीं कहूंगा, ये क्वेश्चन मैं टफ कहूंगा। p block पढ़ाओ यूट्यूब पे पूरा please sir, is it okay? तो बच्चों कैसा लगा ये क्वेश्चन बताइए। I hope आपको ये क्वेश्चन पसंद आया होगा। और आप एनसीईआरटी खोल कर देखना, ठीक है, वहां पे लिखा हुआ है कि P4 को जब हम बर्न करेंगे तो आपका, आ, P4 tone बन, आइडिया लगा रहा हूं तो अटेम्प्ट लेना चाहिए या नहीं, ठीक है। आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन में, कैसा लगा ये क्वेश्चन बनाइए। तो ये क्वेश्चन देखो मैंने कितनी मुश्किल से कहां से सेलेक्ट किया मैंने, ठीक है। एनसीईआरटी में ये सब लिखा हुआ है एक्चुअली, बहुत क्लियर कट।
ठीक है, चलो मैं आगे बढ़, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले। आईटी प्रोफेसर कैसे बने? पहले तो आईटी जाइए, फिर आगे पढ़ बन जाइएगा। कोई आंखें खुल गई, आंखें कैसा लगा ये क्वेश्चन पे तो एकदम लाइक बनता है और शेयर भी बनता है, बहुत इजी है, ग्रेट। चलिए ये बनाइए, ये क्वेश्चन मेरा फेवरेट, अ, मेरा बनाया हुआ क्वेश्चन है और एक से ज़्यादा भी सही हो सकता है और इस क्वेश्चन में गलती होने के भी पूरे चांसेस है। When silver nitrate is treated with hypophosphorous acid in aqueous medium, then select incorrect statement. Incorrect बताना है, आराम से बनाइए, देखते हैं कौन इसको बनाता है। मैं बताता हूं अमन, एक बार रुक जाइए। इस क्वेश्चन में गलती नहीं होना चाहिए। हाँ यस सर, मैं बीटेक के बाद एमटेक कर सकते हैं। आईसर से पीएचडी कर लो, फिर आईटी के कर, से कर, आईटी के प्रोफेसर से पीएचडी से नहीं होता है भाई। पीएचडी करके आपको पोस्ट डॉक करना होगा और अपने काम में दम लाना होगा, सिर्फ फॉर्मेलिटीज करने से नहीं होगा। वैसे तो पीएचडी भरे हुए हैं, ठीक है, तो आपको अपने पीएचडी में दम लाना होगा, आपकी सोच में बहुत अच्छे करना होगा। साइंस के लिए रियली में पीएचडी में दम चाहिए, उसमें पोस्ट डॉक होने चाहिए। मेरे एक सीनियर थे जिनके साथ मैं जब मास्टर्स में था तो वो पीएचडी कर रहे थे, तो हम लोग साथ रहते थे और वो बहुत मेहनती थे। उन्होंने बहुत कम समय में पीएचडी किया, फिर यूएस से उन्होंने पोस्ट डॉक किया, एक और पोस्ट डॉक किया और वो अभी आईआईटी दिल्ली में प्रोफेसर हैं। तो सीनियर ही हैं बट दोस्त के जैसे थे और बहुत अच्छे इंसान हैं। तो अगर कोई आईआईटी दिल्ली पहुंचेगा तो फिर बताना, मैं उनसे आप मिल लेना, ठीक है। चलिए, बहुत अच्छे इंसान हैं और पहले ही साल में उन्होंने आईआईटी दिल्ली का बेस्ट फैकल्टी का अवार्ड भी ले लिया। चलिए आगे बढ़े, डी देखिए बताता हूँ। जब सिल्वर नाइट्रेट AgNO3 जब रिएक्शन करेगा हाइपोफॉस्फोरस यानी कि H3PO2 से, तो क्या बनेगा आपको देखना है, मैं बताता हूँ। देखिए AgNO3 एक्वस मीडियम में जब हाइपोफॉस्फोरस रिएक्शन करेगा तो Ag बनेगा, HNO3 बनेगा और H3PO4 बनेगा। तो ये प्लस फाइव में है और नाइट्रोजन भी प्लस फाइव में है और इसी को बोलते हैं ऑर्थोफॉस्फोरिक एसिड। तो देखते हैं सिल्वर मेटल इज ऑब्टेंड, ये बिल्कुल सही है। Nitrogen and phosphorus both appear in the highest oxidation state, बिल्कुल सही बोल रहा है, प्लस फाइव में बनेगा। ऑर्थोफॉस्फोरिक एसिड फॉर्म बिल्कुल सही है, यानी कि इसका आंसर होगा डी। कितने को प्लस फोर मिला? सर जब नौकरी भारत में करनी है तो पढ़ाई आउट ऑफ इंडिया से क्यों करते हैं? ये शर्मा, ये सब बोलने की चीज़ नहीं है और ना ही मैं इसे बड़बोलापन में करूंगा। जब आप आगे बढ़िएगा लाइफ में आपको चीज़ें समझ में आने स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। चलिए आप जॉब की बात करते हैं, आज भी हमारे यहाँ जो एवरेज लोग हैं, आईएएस बन जाना ही सब कुछ होता है शायद आगे जाकर, तो आप वहाँ पे साइंस कहाँ कंपेयर कर रहे हैं? तो ये बहुत बड़ा चीज़ है, मैं आगे कभी बात करूँगा इस पर, ठीक है। और ये जो भी मैं कहता हूँ ये मेरा अपना थिंकिंग है, ये मैं सोसाइटी को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा। सर आप कहाँ से क्वेश्चन करा रहे हैं प्लीज़ बताइए। p block है। आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें। बी कैसे करेक्ट है? नाइट्रोजन और फास्फोरस दोनों ग्रुप 15 के हैं और नाइट्रोजन और फास्फोरस का मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस फाइव ही हो सकता है, इससे ज़्यादा नहीं, इसीलिए सही है, ठीक है। बच्चों सब जगह से डिग्री ले लो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाहर में भी अप्रोच अच्छा है, रिसर्च अप्रोच ज़्यादा अच्छा है। आप आई चलो मैं, मैं इस पर बहुत कुछ बोल सकता हूँ, मेरा इंडस्ट्रियल अप्रोच है, रिसर्च अप्रोच भी रहा है कुछ दिनों के लिए, बट मैं यहाँ पर नहीं कुछ ज़्यादा बोलना चाहूँगा क्योंकि इसमें तीनों सही है और मैंने इनकरेक्ट पूछा था, इसलिए डी इसका नन, इसमें कोई गलत नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा ये आखिरी क्वेश्चन था। तो बच्चों आज आपको आई होप मजा आया होगा, ठीक है। सो बच्चे लोग ये जो पीडीएफ है ये मैं इस केमट्रॉन पे भेज दूंगा और ये केमट्रॉन का ये आपका लिंक रहा, ठीक है, ये लिंक रहा और इसके सारे जो भी लिंक है पीडीएफ है मैं इस यहाँ पर सब भेजता रहता हूँ, ठीक है बच्चा लोग। तो आने वाले टॉपिक और अच्छे करेंगे, जेई के बाद एक session लेना, हाँ बिल्कुल बिल्कुल आगे बात करेंगे, क्या करियर अच्छा है, बाहर जाना क्या अच्छा होता है नहीं होता है, देशभक्ति के भावना में आके कुछ भी बोलते हैं, तो इस पर मैं बात करूंगा आगे, बट अभी नहीं, ठीक है। ओके बच्चा लोग, आज मजा आया आपसे बात करके, आई होप आपको भी बहुत अच्छा लगा होगा और आपको पढ़ने के लिए मोटिवेशन मिले। तो see you in the next lecture, तब तक के लिए बाय। Gradeup से जुड़े रहें, अपने लाइफ एग्जाम में अच्छा करते रहें। बाय बच्चा लोग, बाय। session को लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा।